तो हेला दोस्तों वेलकॉम बैक टो आर्चानेल जब अब्डेट्स जोन दोस्तों मैं आज आप लोगों के लिए लेकर आया हूं एक बहुत बड़ी जोब है केंसी की अब्डेट्स जो क्या आया है, स्टाफ सिलेक्शन कोमिशन की तरफ से, जहां दोस्तों यहां पर SSC CDL की पोस्ट आई है जो कि आपका 20,000 से भी ज्यादा पोस्ट पर रिकुट्मेंट के दाएगा तो चलिए देखते हैं पुरे डिटेल्स में क्या-क्या पोस्ट रहेगा एज लिमिट क्या रहेगा और आपका सिलेक्शन प्रसेस क्या होगा सबको पुरे डिटेल्स में देखते हैं तो दोस्तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी द्वा देजिए ताकि ऐसे अब्डेट से आपको सबसे पहले मिल शकें तो दोस्तों यहां पर बात करें ऐसे सी कि जो होता है स्टाप सिलेक्शन कमिशन पर एक अफिस सब्सक्राइब करें 20,000 से भी ज्यादा यानि कि आपका यह बहुत बड़ी जोब भीकेंची होने बाला है आप एक मोका समझ लो जो भी हो आपको एक बहुत बड़ी अपर यहां पर जो आपका रहे ग्रूप बी और ग्रूप सी जिस्पेंट आपका आसिस्टन ओडिट सब इंकम्ट टाक्स आसिस्टन एंफर्समेंट ओफिशर सब इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर आसिस्टन डिवीजनल एकाउंटान जुनियर स्टाटिस्टिकल ओपिशर एंड ओडिटर तो यह सब पोदों को मिला कर आपका रेकुर्टमेंट किया जाएगा और यहां पर 20,000 से भी ज़यदा यह सब वेकंची एंड अलग अलग केटेगरी में रिवाड किया गया है यहां पर बाकी है एकाउंटान एकाउंटान जुनियर एकाउंटान पोस्टल आसिस्टन और सॉर्टिंग असिस्टन शिन्यर सेक्रेटर एंड आसिस्टन और ऊपर डिवीजनल तो दोस्तों बहुत शरी पदपर यहां पर रेकुट्मेंट होने बाला है यहां पर बात करें एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जो आपका अशिस्टन और अधिटर रहेगा यहां पर आपको बेचलर्स डिग्री मंगा गया है ठीके यहां पर इस्टाटिस्टिकल इंवेस् तो यहां पर कंपाइलर पोस्ट है जिसमें आपका बेचलर्स डिग्री मंगा गया है विट इकोनोमिक्स और स्टाटिस्टिक्स और मैथमेटिक्स आज कंपल्सरी और इलेक्टिव सब्जेक्ट ठीके और बाकी पदपर जितने भी बाकी पोस्ट है उसके लिए आपको उनल कि डाटा एंट्री स्पीड टेस्ट यह होगा ठीक है तो मैं आपको पूरा नोट्टिफिकेशन दिखा दूंगा लास्ट में अब उनको डाउलेड को सकते हो और प्रहुच्छे से पढ़ सकते हो ठीक है बात करें लिमिट की आज जान्वारी 2022 इसे इसके तहत आपका एज क अब बात करें यहां पर चोंकि हमारे स्ट केटेगोरिव है ठीक है और जो हमणारे पी डिकेंडियोड है उनको गौर्मेंट की रूह सब से तीन से दस सल तक दो मिल जाएगा ठीक सालेरी कि जो गूरूब बी और ग्रूप सी जो स्टार्टिंग रहेगा आपका 25500 शलेंगे तक रहेगा यहां पर आपका जो आप्लिक्शन फी रहेगा वह 100 रूपिस रहेगा और यहां पर और यहां पर और में सेस्टी पीडाउल डी एसम पीडाउल बीडी के लिए कोई भी फीज नहीं लगेगा यह जेनरल विश्वालों को हो 100 रूपिस लगया ठीक है दोस्तों बात कर यहां पर स्टार्टिंग डेट की जो आपका 17 से अप्लिकेशन फ्रसेश शुरू हो चुका है और जो आपका क्लोजिंग डेट रहेगा वह एट अक्टबर रहेगा ठीक है अगर आप इंटेस्टेट हो आपको एट अक्टबर से पहले अप्लाइब कर लेना है दोस्तों अप्लाइब करने के लिए इनके जो अप्लाइब कर लेना है तो आपको लोग इन कर लेना है देन जितने भी आपका अब फार्म दिया गया है आपको सबको फिल अब करके सेंटर चूज करके अप्लाइब कर ठीक है और यहाँ पर दोस्तों अप्लाइब करने से पहले ज़रूर अच्छे से चेक करें मैं आपको इनके जो ऑफिस्याल नोटिप्रिशन दिखा जा जा हूँ यह देख सकते हो इसको आप ओफिस्याल वीबसेट जो की ससी डॉट नाइसी डॉट इन आप वहाँ से जाके डाउनलड कर से तो ठीक है और यहाँ पर जितने भी इंपोर्टन डेर्स सबको मेंचन किया गया है देन यहाँ पर जितने भी पोस्ट है आपका पे लेबूल एड से लेके सेबेन सिक्स सबको मेंचन किया गया है ग्रूप बी और ग्रूप सी कैटेगराइज वाइज किया गया ठीक है आप देख सकते हो बहुत सारी पोस्ट है पूटी थाजन्स भी ज्यादा पोस्ट रहें आपका यहां पर सारे डिटेल्स जनकरी सबको आप डिटेल्स में देया गया है आप इनको डाउनलड करके पढ़ सकते हो ठीक है मैं इनको लिंक दे दूंगा डेक्सिशन बॉक्स में आप वहां से जाके इस नाटिवेशन दा सब्सक्राइब को सकते हो तो दोस्तों है बहुत बड़ी अपरचुंटी है आप इसको मिस मत करिए अपले जरुल को लिज्याटी के मिलते हैं अगले एक नई जोब वेकेंसी के अपडेट साथ धन्यवाद